Dear students, Assalamualaikum, उमीद आप खरिया से होंगे, इस लिक्चर में मैं आपको the adjective and its kind के बारे में तफसील से बताऊँगा, समझाऊँगा कि adjective क्या चीज है और साथ जो अकसाम है adjectives की एक-एक के बारे में तफसील से बताऊँगा, मेरे साथ जोड़े रहेगा और वीडियो को आखिर त करके कि adjective कोई लफज होता है, used to qualify जो के इस्तिमाल होता है वसफ बयान करने के लिए किस चीज का अफानाउन और प्रोनाउन, adjective कोई भी ऐसा लफज, जो कि किसी नाउन या प्रोनाउन का वसफ बयान करे, उससे adjective आ जाता है, for example, intelligent, sick, sixth, seven, much, whose, etc., etc., इन example से आपको पता चल गया होगा, कि ये जो वसफ है, जो कि कोई adjective नाउन और प्रोनाउन का बयान करता है, ये वसफ कोई खूबी भी हो सकती है, कोई खामी भी हो सकती है, कोई हालत भी हो सकती है, कोई तरतीब भी हो सकती है, कोई तैदाद भी हो सकती है, कोई मेगदार भ कैसे और कियों एडजिक्टिव होते हैं सबसे पहले प्रापर एडजिक्टिव्स प्रापर एडजिक्टिव्स और फार्म फ्राम प्रापर नाउन्स प्रापर एडजिक्टिव्स प्रापर नाउन से बनाए जाते हैं कैसे फर एक्जम्पल पकिस्तानी टी पकिस्तानी प्रापर नाउन पाकिस्तान से बनाया गिया है अमेरेकन अमेरेकन प्रापर नाउन अमेरेका से बनाया गिया प्रापर एडजेक्टिव है कुरान एक प्रापर एडजेक्टिव है जो के कुरान जो के एक प्रापर नाउन है उससे बनाया गिया है प्रापर एडजेक्टिव क देखें एक इपिटल है और कुरान एक में देखें क्यों किपिटल है दो नंबर पर है qualitative और descriptive adjectives यह किस कसम की adjectives होती है qualitative और descriptive adjectives are used to show the quality or state of a noun or a pronoun qualitative यह descriptive adjectives किसी noun की कोई खूबी यह कोई हमी यह उसकी कोई हालत बेहन करने के लिए इस्तेमाल होते हैं कैसे किस किसम का लड़का ब्रेओ इन ओड मैन किस किसम का शाखस ओड़ अ टेम केट किस किसम की बिली टेम अ ब्लेक हार्स किस रंग का गोड़ा ब्लेक खाले रंग का गोड़ा तीन नंबर पर हाता है quantitative adjectives quantitative adjectives are used to denote the quality or degree of things is यह जो quantitative adjective है यह किसी चीज़ की मेगदार जहन में रखना तैदाद नहीं मेगदार या उसकी डिगरी उसका दरजा इसके इसहार के लिए इस्तेमाल होते हैं यह जो adjectives हैं यह सब quantitative adjectives हैं जिस तरह much, little, no या none, some, any, enough, sufficient, all, whole, or half यह तमाम quantitative adjectives हैं अभी no और none में क्या फर्क है, degree और quantity में क्या फर्क है, no, no, I ate no bread नो के बाद जो noun है वो expressed है, इसलिए no इस्तेमाल हुआ है I ate none, मैंने नहीं काया, क्या नहीं काया, noun understood है कि bread नहीं काया quantity और degree में क्या फर्क है, I ate much bread, यह quantity है bread की में एकदार है, I feel much pain, यह degree है, यह दर्जा है कि ज्यादा है यह कम है kinds of adjectives में number four पे है numeral adjectives numeral निकला है number से, तैदाद numeral adjectives are used to show the number or serial order of nouns or pronouns numeral adjectives, nouns या pronouns की तैदा या उनकी तर्दीब बताने के लिए इस्तेमाल के है numeral adjectives पे तो kinds medivide की गए है number एप है definite numerals और number तो हैं indefinite numerals पेले definite numerals की बात करते हैं, definite numerals denote some exact number definite numerals सही तैदाद, exact, बिल्कुल ठीक तैदाद बताने के लिए इस्तेमाल होते हैं इन में कोई ambiguity नहीं होती के one है, two है, first है, second है, या कितने हैं तर्दीब में भी और तैदाद कोई ambiguity जहन में बाकी नहीं रहे हैं पिर definite numerals को भी तीन categories में तक्सिर किया गया है, कौन कौन सी, cardinals, ordinals और multiplicate हैं देखते हैं वो कौन कौन सी हैं cardinals में सीधा सीधा तैदा होती है, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten ordinals में तर्दीब होती है, first, second, third, fourth, fifth, six, seven, eight, nine, ten इस तरह में कितनी मर्तवा, only one, single, two, four, double, three, four, triple, four, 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 five, four, six, four, seven, four तो ये definite numerals अब के पर किटा करीज हैं तीन, अब आते हैं indefinite numerals की तरफ, indefinite numerals denote number of some kind, तैदार तो बता रेते हैं, but not exact, पेल्कुर ठीक तैदार नहीं थे, without saying precisely what the number is, ठीक तर नहीं बताते हैं के तैदा धाय कितनी, और ये कौन कोशी हैं, are, some, enough, no, or none, many, few, several, sundry, इन में कुछ ऐसी भी indefinite numerals हैं, जो के quantitative adjectives में इस्तिपाल हुई हैं, इन दोने में पर फर्द क्या होता है, ये sense का फर्द होता है, कि आपने के sense में उसकी है, इस sense पर मैं शाला एक अलिए वीडियो मनाऊंगा, ज़रूर देखिए का पर, नोट, definite numerals को indefinite numerals भी बनाए जा सकता है, कैसे अगर हम definite numerals से पहलें, या some लगा दें, या about लगा दें, किस पर आफ, some 20 men, some जब 20 से आगया, पर आगया तक्रीबन लगबग, पर ये exact number नहीं है, about 30 students, about 30 से पहले, about आगया था क्रीबन लगा, तो इससे ये मकस्त है, कि जब हम किसी exact number से definite numerals से पहले, कोई, कि जब हम definite numerals से पहले, या some लगा दें, या about लगा दें, तो फिर हो indefinite numerals भी बनाए जाते हैं। Number 5, Demonstrative Adjectives. Demonstrative Adjectives किसले इस्तेमाल होते हैं? Demonstrative Adjectives are used to point out a noun or pronoun. Demonstrative Adjectives किसी noun या pronoun को point out करने के लिए इस्तेमाल होते हैं, किसी noun या pronoun की तरफ इशारा करने के लिए इस्तेमाल होते हैं, ये सिरफ और सिरफ चार हैं, this, that, these or those, this, singular नजदीक के लिए, these, plural, नजदीक के लिए, that, दूर, singular, और those, plural और दूर के लिए, ये सिरफ और सिरफ चार हैं, for example, this dog, कोई कुटा करीब है उसके लिए, this dog, that, book, बुक कोई दूर है उसके लिए, these boys, ये लड़के, दोस पिक्चर्स, वो तसवीर, नमबर six, interrogative adjectives are used with nouns or pronouns for asking questions, interrogative pronouns सिरफ और सिरफ तीन है, नमबर एक है what, नमबर दो है which, नमबर तीन है whose, what general sense में इस्तेमाल होता है, which selective sense में इस्तेमाल होता है, whose position केस के लिए इस्तेमाल होता है, for example, what book is that, वो कौन सी किताब है, general sense है, which book do you like the best, आपको सबसी ज्यादा कौन सी किताब पसंद है, कौन सी किताब हैं, उनमें से कौन सी आपको पसंद है, whose book is that, वो किस की किताब है, पिर सुनिए, interrogative, adjective सिरफ और सिरफ तीन है, ये किसी noun या pronoun के साथ मिलकर सवाल पूछनी के लिए इस्तेमाल होते हैं, what is used in a general sense, which is used in a selective sense, and whose is used for positive case, now comes positive adjectives, positive adjectives, positive case के pronouns है, ये जो positive pronouns हैं, ये positive adjectives भी हैं, ये किसलिए इस्तेमाल होती हैं, positive adjectives are used with nouns to show position, our relationship, positive adjectives किसी noun के साथ इस्तेमाल होती हैं, ताकि उसकी मलकियत या उसके रिष्टे का इजहार हो सके, dear students, उमीद है आपको लेक्षर की समझ आई होगी, अगर लेक्षर की समझ आई हो, और लेक्षर पसंद आया हो, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजएगा और बिल का एकन प्रिस कीजएगा, ताकि मेरे आने वाली वीडियोज अब तक बरवक्त पहुंच सकें, शुक्रिया,